So welcome to the video. देखो, आप में से काफ़ी सारे लोग मुझे पता है veterinary कर रहे हैं और Master Degree करने का सोचते हैं हम लोग। जैसे ही हमारा BVSc की डिग्री कंप्लीट होती है, पाँच साल का Course कंप्लीट होता है, तो हम लोग सोचते हैं कि हम मास्टर्स की तरफ जाएंगे। तो क्या प्रोज एंड कॉन्स है, क्या पॉजिटिव और नेगेटिव है, हम टोटली बात करेंगे। तो यहाँ पर मैं एक बात कर रहा हूँ स्टेट यूनिवर्सिटी से मास्टर्स करने की, ठीक है। मैं I V R I, N D R I की बात नहीं कर रहा हूँ। नॉर्मल यूनिवर्सिटी से अगर मास्टर करते हो तो उसके क्या एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस है। तो पहला जो आपको डिसएडवांटेज की पहले मैं बात करूँगा, because वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है जानना हमारे लिए। तो डिसएडवांटेज जो आपको पहला देखने मिलता है कि आपको इतना ज़्यादा सीखने नहीं मिलता जितना आपको एक्सपेक्टेशन होती है कि आप मास्टर में इतना अच्छा सीख लेंगे कि आपको अच्छी जॉब लगेगी, उतना ज़्यादा आपको स्टेट यूनिवर्सिटी में उतना अच्छा सीखने नहीं मिलता है। तो पहली बात तो ये हुई कि इतना आपको प्रैक्टिकली चीज़ें इतना ज़्यादा सीखने नहीं मिलेगी जितना आपको veterinary में आती थी, BVSc में आती थी, उससे थोड़ा सा ज़्यादा आपको नॉलेज मिलेगा। दूसरा जो यहाँ पर पॉइंट है कि हमें जो एक्सपेक्टेशन होती है कि Master Degree करने के बाद निकलते ही हमें बहुत अच्छा एक पैकेज मिलेगा, तो वो भी एक रियलिटी नहीं है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आप निकलते ही आपको BVSc के कंपेयर में बहुत अच्छा पैकेज मिलेगा। आपको five ten thousand rupees extra मिल सकते हैं, बट उससे ज़्यादा कुछ आपको ज़्यादा बहुत ज़्यादा हाइक नहीं मिलता है आपको एज अ मास्टर करने के बाद। अगर आपको लगता है कि बहुत ज़्यादा अच्छा हाइक मिलता होगा, तो इतना ज़्यादा कोई हाइक नहीं। रियलिटी वाली बात कर रहा हूँ मैं आपसे। दूसरी या तीसरी बात अगर मैं आपसे करना चाहूँ कि पहली बात अपन ने करी कि जो आपको प्रैक्टिकल एक्सपोजर नहीं मिलता है। दूसरा मैं आपको यहाँ पर शेयर कर रहा हूँ कि जो हाइक मिलता है वो इतना अच्छा खासा नहीं मिलता है। तीसरा मैंने यहाँ पर लिख रखा था कि अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। अपॉर्चुनिटी कॉस्ट क्या होता है कि अगर आपने यही टाइम दो तीन साल का जो समय अगर आप ये किसी प्राइवेट कंपनी में देते हैं, प्राइवेट क्लिनिक पर आप काम करते हैं, तो आपका जो एक तरीके से एक्सपीरियंस का जो ग्रोथ होता है वो आप मिस कर देंगे। अगर आप मास्टर करते हैं तो आपको दो ढाई साल हो जाते हैं, दो दो ढाई साल मतलब टू एंड हाफ ईयर्स में आपका मास्टर्स कहीं ना कहीं कंप्लीट होता है टोटली अगर आप देखें थीसिस वगैरह सबमिशन के बाद। तो इतना टाइम अगर आप किसी कंपनी में देते हैं, प्राइवेट कंपनी में देते, देते हैं, तो वहाँ पर आपका जो ग्रोथ होगी वो आपकी मिस हो जाएगी अगर आप मास्टर्स में घुस जाते हैं एक बार तो। तो ये भी आपको ध्यान रखना चाहिए मास्टर करने से पहले। तीसरा जो चौथा जो अगर मैं आपको बात करूँ तो यहाँ पर जो एंटरप्रेन्योरशिप का अगर आप सोच रहे हैं, एंटरप्रेन्योरशिप या फिर बिज़नेस करने का सोच रहे हैं आप, जो बिज़नेस करना है, तो आप मास्टर करने के बाद हो सकता है कि बिज़नेस में इतना अच्छा ना कर पाए, because आपने जो शुरुआत वाला जो टाइम था, आपका जो यूथ वाला टाइम था, ऑलरेडी मुझे पता है कि काफ़ी सारे बच्चे जो है वो नीट करने के बाद आते हैं यहाँ पर, यहाँ पर आते हैं veterinary करने के लिए। तीन चार साल वहाँ पर ड्रॉप होता है, फिर veterinary करते हैं पाँच छः साल का, और उसके बाद मास्टर्स करते हैं दो तीन साल का। तो इतना टाइम होने के बाद आप अपना बिजनेस सेटअप करने के लिए जो आपका एक माइंडसेट होता है ना, वो कहीं ना कहीं आपका लॉस हो जाता है। तो ये एक डिसएडवांटेज हो सकता है।
इसके बाद मैं आपको बता दूं कि जो गवर्नमेंट एग्ज़ाम्स है, गवर्नमेंट एग्ज़ाम्स के लिए जो अपॉर्चुनिटी होती है वो काफ़ी बार आपकी मिस हो जाती है, बिकॉज मास्टर्स में भी आपको काफ़ी ज़्यादा पढ़ाई करनी होती है, उसके लिए भी आपको काफ़ी ज़्यादा टाइम देना होता है। कई बार काफ़ी डिपार्टमेंट ऐसे होते हैं जहाँ पर कि आपको एक्चुअली में इतना टाइम मिल नहीं पाता कि आप अपनी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स की तैयारी भी अच्छे से कर पाए। तो हो सकता है कि आप कहीं ना कहीं उस पर मिस कर दें और वहाँ पर आपका जो परफॉर्मेंस हो सकता था वो उतना अच्छा आप डिलीवर ना कर पाए। तो ये भी एक पॉइंट हो सकता है कि आप अगर के लिए ही प्रिपरेशन करना चाह रहे हैं तो मास्टर्स आप ना करें, बिकॉज मास्टर्स अगर आप करेंगे तो आपका कहीं ना कहीं टाइम जो है वो डिवाइड हो जाएगा, और टाइम डिवाइड होगा तो आपका जो फोकस है वो एक जगह नहीं होगा, आपका दो जगह फोकस हो जाएगा, मास्टर्स पे भी और जॉब पर भी, गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन में भी। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं, ये नेगेटिव पॉइंट्स हैं मास्टर्स करने के लिए, तो ये आपको ध्यान में रखना चाहिए। आई थिंक सो कि ये हमें कोई भी नहीं बताता है। जब भी हम सोचते हैं मास्टर्स करने का तो कहीं ना कहीं हमारे दिमाग में सिर्फ पॉजिटिव पॉइंट्स ही आते हैं कि अच्छी जॉब लग जाएगी, अच्छा पैकेज होगा। बट ये जो पॉइंट्स है, अगर आई होप कि मुझे कोई बता देता तो शायद मैं मास्टर्स ना करता, या फिर करता भी तो ये सब पॉइंट मेरे दिमाग में होते तो at least I should be aware of that, है ना। रिसर्च का जो काम होता है कितना डिफिकल्ट होता है, थीसिस लिखना और सिनॉप्सिस, ये सब कुछ बहुत कॉम्प्लेक्स काम है, मतलब इतना इजी नहीं है मास्टर्स करना। तो ये सब हमें बात अगर veterinary में तो कोई कर नहीं रहा है आजकल, तो मैंने सोचा कि एक अवेयरनेस वीडियो आपको पता होना चाहिए कि मास्टर्स अगर आप करने का सोच, all point you should consider before all of this. तो आप मुझे बताइए कि आप कौन से सब्जेक्ट से मास्टर्स कर रहे हैं और आपका क्या एक्सपीरियंस रहा था, एंड आई होप सो कि आपका जो फ्यूचर है वो, वो काफ़ी ज़्यादा ब्राइट हो। Thank you so much for watching the video.